Hi, how are you all? I hope you all are fine, good and healthy. तो लेक्चर जो पुराने हमने कवर किए हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको सारे लेक्चर्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगे होंगे और समझ आए होंगे। पर इवन इन केस कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, हम जल्द से जल्द उन पर एक वीडियो बनाएँगे ताकि जो सारे के सारे डाउट्स को क्लियर करेगी। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं बड़ी तेज़ी से, और आज हम कवर करेंगे सेक्शन 46 से सेक्शन 50। काफ़ी कम सेक्शंस हैं। और एक चीज़ और ये मुझे बतानी है कि आज हम जो लेक्चर कवर करने जा रहे हैं वो काफ़ी छोटा होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, समझ आ जाएगा आपको आसानी से। तो फटाफट हम लोग सेक्शन 46 पर आते हैं। 46 से 50 सारी, सारे के सारे सेक्शन टाइम और Place की बात करते हैं कि किसी प्रॉमिस का परफॉर्मेंस कैसे होगा, किस टाइम पे होगा, किस Place पे होगा। तो मार्जिनल नोट कहता है time for performance of promise where no application is to be made and no time is specified. तो यहाँ पर दो चीज़ें याद रखना, no time is specified, no application is specified. पूरे के पूरे जो पाँचों सेक्शन है सिमिलर हैं, थोड़ा थोड़ा माइन्यूट डिफरेंस है पर सिमिलर है, ठीक है। तो इन्हीं के डिफरेंस के लिए मैंने सिर्फ आज एक ये लेक्चर बनाया स्पेशल, ताकि चीज़ें ना क्लियर हों और सिर्फ इसी लेक्चर पर फोकस रहे हमारा। तो एक इलस्ट्रेशन या एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि मान लीजिए आपकी शादी है और मैं एक कार्ड छापने वाला व्यक्ति हूँ, मेरी प्रिंटिंग प्रेस है, आप आते हैं मेरे पास में, आप कहते हैं कि सर मेरी शादी है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को 2020 में और आप मेरी शादी के कार्ड मुझे आपसे छपवाने हैं। तो यहाँ पर मैं प्रॉमिसर हूँ, मैं बोलता हूँ ठीक है मैं आपके कार्ड छाप दूंगा। तो यहाँ पर आप प्रॉमिसी हैं और मैं प्रॉमिसर हूँ, ठीक है। तो मैंने बोला मैं आपके कार्ड छाप दूंगा, पर आप मुझे बता के नहीं गए कि आपको कार्ड कब तक डिलीवर करने हैं, ठीक है, और ये भी नहीं बताया। और एप्लीकेशन का मतलब ये होता है कि आप मुझे बताएंगे, क्या बताएंगे कि आज डिलीवर कर दो, अभी डिलीवर कर दो, उस दिन डिलीवर कर देना, ठीक है। तो, तो फिर जब आपने मुझे टाइम नहीं बताया कि किस तारीख को मुझे मेरे को आपको कार्ड डिलीवर करने हैं, या आपने ये भी नहीं बताया कि उस किसी उस तारीख में किस समय मुझे आपको कार्ड डिलीवर करना है, पूरे दिन में, दोपहर में, सुबह, शाम, कब आना है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी रीज़नेबल कैपेसिटी के हिसाब से या मेरे रीज़नेबल बिलीफ के हिसाब से मुझे जिस दिन भी आपको कार्ड डिलीवर करना होगा मैं करूँगा, पर इकतीस, इकतीस दिसंबर से पहले, या मुझे पता होना चाहिए कि एक व्यक्ति अपनी शादी के कार्ड दस दिन पहले डिलीवर करता है, डिलीवर नहीं लोगों को देता है, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को। तो मुझे इस हिसाब से अपनी रीज़नेबल बिलीफ या अपने खुद के दिमाग से मुझे आपको उस दिन कार्ड डिलीवर करना पड़ेगा जिस दिन भी सहूलियत होगी आपको, इकतीस दिसंबर से दो दिन पहले, तीन दिन पहले, जो भी रीज़नेबल टाइम है। तो यहाँ पर नीचे भी एक्सप्लेनेशन दे रखा है कि रीज़नेबल टाइम जो है वो हमेशा क्वेश्चन ऑफ फैक्ट रहेगा हर, हर केस के अंदर। कोई और दूसरा केस होगा तो वहाँ पर क्वेश्चन ऑफ फैक्ट रहेगा।
सेक्शन 47 पर आते हैं। सेक्शन 47 की लास्ट मार्जिनल नोट के लास्ट शब्द देखिए, where time is specified and no application to be made. Time मतलब ये होता है कि सर्टेन डे, एक डेट बता दिया आपने। जैसे शादी का जो हमने एग्जाम्पल देखा, वहाँ पर 31 दिसंबर से पहले आपने 27 दिसंबर बता दिया शादी के कार्ड की डिलीवरी की, कि सर 27 दिसंबर वो डे होगा जिस दिन आप मुझे अपना कार्ड डिलीवर, मेरे कार्ड डिलीवर करेंगे, ठीक है। पर एप्लीकेशन, एप्लीकेशन मतलब पूरे दिन में कब डिलीवर करना है ये आपने मुझे नहीं बताया, समझे। तो यहाँ पर यह है कि when a promise is to be performed on a certain day, certain day मतलब टाइम स्पेसिफाइड है, and the promiser has undertaken to perform it without application by the promisee. यहाँ पर प्रोमिसर मैं हूँ, मैं अपनी मर्जी से आ सकता हूँ आपके कार्ड डिलीवर करने कभी भी, ठीक है। या दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि आप कोई फर्नीचर का काम, आप कोई ऑफिस सेटअप कर रहे हैं, आपका मुहूर्त इकतीस दिसंबर को, और आप मुझे थर्ड ट्वेंटी सेवन दिसंबर की डेट देते हैं कि आप फर्नीचर लेके आ जाना। मैं फर्नीचर का काम करता हूँ इसी एग्जाम्पल में। तो आपने मुझे डेट तो दे दी कि ट्वेंटी सेवन दिसंबर, पर आपने पूरे दिन में मुझे बताया नहीं कि कब आना है मुझे आपका कहाँ आपका फर्नीचर डिलीवर करने, ठीक है। तो promiser has undertaken to perform it without application by the promisee, मतलब इसका मतलब ये होता है कि प्रोमिसर मतलब आपके प्रोमिसी आप हो, आपके बिना कहे ही मैं सामान डिलीवर कर दूंगा अपनी मर्जी से। इसका मतलब ये होता है कि प्रोमिसर ने undertaken to perform it without application, बिना आपके कहे, without application of the promisee, आपके बिना कहे मैं सामान डिलीवर कर दूंगा अपनी खुद की सहूलियत से, अपनी खुद की जो मेरी समझ है अपने काम को लेके, फर्नीचर का काम करता हूँ मैं, तो मुझे पता है कि यूजुअल बिजनेस आवर्स कब होते हैं, मैं उस समय ही डिलीवर करूँगा। अब मैं रात को एक बजे तो आऊँगा नहीं, तो ये मैं अपनी समझ के हिसाब से मैं डिलीवर कर दूंगा, इसका मतलब ये है। तो promiser has perform undertaken to perform without application by the promisee, the promiser may perform it any time, मैं कभी भी कर सकता हूँ फिर पूरे दिन में, during the usual hours of business. अब वो आपके यूजुअल आवर्स जो होंगे ना बिजनेस में, मैं उसी समय आऊँगा, सुबह नौ बजे से रात के छः बजे, शाम के छः बजे तक। मैं ऐसा नहीं कि रात के एक बजे लेके आया आपका सामान, ठीक है। तो ये फोर्टी सेवन सेक्शन था। अब सेक्शन फोर्टी एट पे आते हैं। अब जो सेक्शन फोर्टी एट है ना, यहाँ पर एप्लीकेशन के साथ साथ टाइम के साथ साथ Place की भी बात आ रही है कि किस Place पे डिलीवर करना है, ठीक है। तो अब सेक्शन 48 को पढ़ते हैं कि application for performance on a certain day to be at proper time in proper place. यहाँ पर एप्लीकेशन भी बता रखी है कि सबसे पहले पढ़ते हैं फिर समझते हैं कि when a promise is to be performed on a certain day and the promiser has not undertaken to perform it without application. मतलब यहाँ पर टाइम बता रखा है, डेट बता रखी है कि किस डेट को डिलीवर करना है, पर यहाँ पर प्रोमिसर उल्टा कह रहा है जो 47 में कहा था। प्रोमिसर ने 47 में कहा था कि आपके बिना कहे ही मैं डिलीवर कर दूंगा तो उस उस तारीख को, पर यहाँ पर जो मैं प्रोमिसर हूँ मैं कहता हूँ कि जब तक आप मुझे नहीं कहोगे ना मैं उस तब तक डिलीवर नहीं करूँगा, ठीक है। पर आपने मुझे डेट मेंशन कर रखी है। तो यहाँ पर जब आप मुझे एप्लीकेशन के लिए कहोगे, प्रोमिसी मतलब यानी कि यहाँ आपकी ड्यूटी है मुझे कहना It is the duty of the promisee to apply for performance at proper place and within the usual hours of business. तो आप मुझे फ़ोन करके कहेंगे कि सर आज डिलीवर कर दो अभी, इसी समय दोपहर में, रात को, या एक दिन पहले बता दिया कि कल दोपहर में डिलीवर कर देना सामान मेरा फर्नीचर का। तो ये आपकी एक और ड्यूटी है कि आप मुझे प्रॉपर Place बताएंगे परफॉर्मेंस की, मुझे कहाँ प्ले करना है, ठीक है। और within the usual hours of business, ऐसा नहीं कि आप मुझे रात के दो बजे बोल रहे हैं कि दो बजे डिलीवर करो आप हमारा सामान। तो जब यूजुअल आवर्स होंगे आपके बिजनेस के मैं डिलीवर कर दूंगा, ठीक है। सेक्शन 49 पर आते हैं, place for the performance of promise where no application to be made and no place fixed for performance. तो यहाँ पर वैसे ना टाइम की कोई बात नहीं हो रही, डेट की कोई बात हो नहीं रही है, पर हम रीजनेबली मानेंगे कि डेट की भी बात हो रही है। तो when a promise is to be performed without application by the promisee, मतलब आप मुझे नहीं बताएंगे या आप मुझे नहीं बोलेंगे कब डिलीवर करना है, मैं अपनी रीजनेबल बिलीफ या रीजनेबल तरीके से मैं आपको डिलीवर करूंगा। And no place is fix for the performance, यहाँ पर आपने मुझे Place भी नहीं बताया कि कहाँ डिलीवर करना है। पर ये इतना दिमाग मेरे अंदर होना चाहिए कि जब आप फर्नीचर मंगवा रहे हैं अपने ऑफिस के काम के लिए तो आप अपने ऑफिस पर ही मंगवाएंगे, आपके घर पर तो डिलीवरी होगी नहीं उसकी। तो यहाँ पर रीज़नेबल होना चाहिए प्रोमिसर को अपनी सोच से कि वो रीज़नेबल Place पर ही परफॉर्मेंस करे अपने प्रॉमिस की, ठीक है। और यूजुअल आवर्स ऑफ बिजनेस जो है वो फिक्स्ड है, ठीक है। तो सेक्शन 50 पर आते हैं। सेक्शन 50 कहता है परफॉर्मेंस इज इन मैनर और एट टाइम प्रिस्क्राइब्ड और सैंक्शनड बाय प्रॉमिस, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है the performance of any promise may be made in any manner, किसी भी मैनर में परफॉर्मेंस हो सकती है प्रॉमिस की, और at any time which the promisee prescribes और सैंक्शंस, या अगर प्रोमिसी प्रिस्क्राइब करता है, यानी कि आप मुझे बोलते हैं कि इस तरीके से इस समय होनी चाहिए डिलीवरी, आप मुझे कहते हैं एक बजे डिलीवरी करो तो मैं एक बजे डिलीवरी करूँगा गुड्स की, ठीक है, रात के। पर आप मुझे कहते हैं जैसे इलस्ट्रेशन सी देखते हैं कि ए ओज बी दो हज़ार रुपये, तो ए जो थे बी जो थे वो दो हज़ार रुपये मांगते थे ए से। B accept some of A's good in reduction of the debt, B ने एक्सेप्ट करा कि जो थोड़े बहुत दो दो हज़ार की जगह कुछ एक हज़ार के आप मुझे गुड्स दे दीजिए, पर एक हज़ार मुझे कैश दे दीजिए। तो ये मैनर जो है ये प्रोमिसी ने सेंक्शन किया है कि मैं इस तरीके से भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप मुझे किसी भी तरीके से बिलीफ में रखते हैं कि ठीक है आपको उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वही गुड मतलब वही मैनर सूटेबल होगा और इस चीज़ का सैंक्शन प्रोमिसी को देना पड़ेगा, ठीक है। तो the delivery of the goods operate as a part payment, ठीक है। तो यहाँ हम 46 से 50 सेक्शंस हमारे कवर हो चुके हैं। I hope आप लोगों को चीज़ें समझ आ रही होंगी। थोड़ा थोड़ा सा माइन्यूट डिफरेंस है सारे सेक्शंस के अंदर, पर ऑलमोस्ट सिमिलर हैं सारी चीज़ें। तो यहीं मैं आपसे अलविदा अलविदा लेता हूँ। Thank you and have a nice day.